ओम शांति। आज 21 नवंबर 2022 है और बाबा हमें साकार मुरलियों में रोज़ देही अभिमानी बनने की शिक्षा देते हैं, देह अभिमान को त्यागने की शिक्षा देते हैं। तो देह अभिमान कैसे आया और उसके कारण क्या हुआ और देही अभिमानी बनने से क्या होगा, आइए जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। जैसे देह अभिमान में आना नेचुरल हो गया है, ऐसे देही अभिमानी अवस्था नेचुरल और नेचर हो जाए तो जो नेचर होती है वह स्वतः ही अपना काम करती है, सोचना नहीं पड़ता, बनाना नहीं पड़ता है, करना नहीं पड़ता है, लेकिन स्वतः हो ही जाती है। ऐसे विशेषता के संस्कार नेचर बन जाएं और हर एक के दिल से, मुख से यही निकले कि इसकी नेचर ही है विशेष आत्मा के विशेषता की। हम सभी ब्राह्मणों का एक ही लक्ष्य है, बाप समान बनना, भले ही वो फरिश्ता स्थिति हो या निराकारी स्थिति हो, और अपनी उस स्थिति से बाप का शो करना। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि भले फरिश्ता स्थिति बनानी हो या निराकारी स्थिति बनानी हो या सहज ही बाबा को प्रत्यक्ष करना हो, इन तीनों ही बातों के लिए कौन सी बात कॉमन है? वो है हमारी आत्मिक नेचर। जब हम सभी ब्राह्मणों की आत्मिक नेचर बनेगी तो देह के संस्कार भिन्न भिन्न हो सकते हैं, क्योंकि हर आत्मा एक अलग यात्रा पर है, हर आत्मा ने अलग अलग प्रकार के कर्म किए हैं इस कर्म क्षेत्र पर, और उन कर्मों के आधार पर भिन्न भिन्न प्रकार के संस्कार बनाए हैं। लेकिन आत्मिक संस्कार भले ही उसमें परसेंटेज सबकी अलग अलग हो, लेकिन आत्मिक गुण, अनादि स्वरूप, आदि स्वरूप, वो बाबा ने हमें सबको एक ही बताया है। देह के संस्कार नेचुरल क्यों हो गए? क्योंकि आत्मा बहुत समय से सतयुग त्रेता युग ये देह का गहना पहने पहने देह की आदि हो गई। तो जब देह की आदत लग गई तो देह के संस्कार नेचुरल हो गए।
बीस जन्मों में जो हम देह के आदि बने, तिरसठ जन्मों तक उसको हमने कायम रखा और अभी वो छुड़ाना मुश्किल लगता है, जिसके लिए बाबा पुरुषार्थ कराते हैं। तो अब अगर हम अपने आप को आत्मा निश्चय करें और आत्मा के अनादि और आदि गुणों के चिंतन और अनुभव में रहें, तो ये देही अभिमानी के नेचर भी नेचुरल हो जाएं, विशेषताओं के नेचर नेचुरल हो जाएं, और तब हम सबसे बाबा दिखाई देगा, फरिश्ता दिखाई देगा। ओम शांति।